राजस्थान विधानसभा में पेश किए गए लेखानुदान में कई घोषणाएं की गई, जिसे लेकर Federation of Rajasthan Trade and Industry यानी कि फोर्टी के पदाधिकारियों ने अपनी अलग अलग राय रखी। ज्यादातर पदाधिकारियों ने घोषणाओं को लेकर राज्य सरकार की सराहना की, तो वहीं कुछ पदाधिकारियों ने पेट्रोल और डीजल पर वेट कम नहीं करने पर नाराजगी भी जताई। अलग अलग सेक्टर के विशेषज्ञों से बात की हमारे संवाददाता जियाउद्दीन खान ने।
विधानसभा में वित्त मंत्री दीया कुमारी ने लेखा अनुदान पेश किया, लेकिन इस लेखा अनुदान को अब मिनी बजट कहा जा रहा है। इसको लेकर अलग अलग सेक्टर की अलग अलग राय हैं। फोर्टी के पदाधिकारी मौजूद हैं, उन्होंने बजट को देखा, सुना और अलग अलग प्रतिक्रियाएं भी दी। क्या कुछ रहा खास जानेंगे अलग अलग सेक्टर के महारथियों से। क्या उम्मीद थी, क्योंकि लेखा अनुदान था, ज़्यादा उम्मीद नहीं लगाई थी, फिर भी बहुत कुछ मिला।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेखानुदान होने के बाद भी बहुत कुछ मिला है। जैसे कि देखा जाए तो पच्चीस एम्बुलेंसेज हाईवेज़ को देना, एमनेस्टी की स्कीम सभी विभागों को देना रिको वगैरह के लिए, उसके अलावा बुजुर्गों के लिए तीस परसेंट से पचास परसेंट रियायत देना रोडवेज में। उसके लेकिन इसके साथ साथ है कि जो स्टार्टअप योजनाओं को देना, कुशल, जैसे मोदी जी ने अपने बजट में कहा था कि एक करोड़ चालीस लाख युवाओं को हम स्किल डेवलपमेंट करेंगे।
ओवरऑल कैसा रहा बजट?
ओवरऑल देखा जाए तो आगामी जो लोकसभा चुनाव को देखते हुए जो इन्होंने दिया है बजट बहुत अच्छा दिया है, लेकिन धरातल पे कितनी उतरते हैं ये इस पर इनके लिए एक चैलेंजिंग टास्क है।
ये देखने वाले किसी भी सेक्टर को नहीं छोड़ा गया, महिलाएं हों, बुजुर्ग हों, नौजवान हों, शिक्षा हो, हेल्थ हो, कैसा लगता है?
नहीं, बजट बहुत अच्छा है क्योंकि सभी वर्गों को साधा गया है। खासतौर से जो हमारी राजधानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी मेट्रो, जो कि सीतापुरा से लेके सिविल लाइन तक, उस वहाँ वी के आई तक दी है, जो एक ट्रैफिक का बहुत लोड इससे कम होगा, तो ये सराहनीय कदम है। ऑल ओवर बहुत अच्छा बजट है। ओनली थोड़ा सा एक पेट्रोल डीजल और एक व्यापारिक क्षेत्र के अंदर कुछ दिया नहीं गया है, तो वो शायद हो सकता है कि अगले बजट तक इसको पूरा करेंगे।
अगले बजट के लिए छोड़ दीजिए। क्या क्या उम्मीद थी, क्योंकि लेखा अनुदान था, लेखा जोखा पेश करना था, लेकिन बजट आ चुका, क्या उम्मीद थी, क्या कुछ मिल पाया?
अभी आपने बोला जैसे कि सभी वर्गों को लिया गया है, लेकिन सभी वर्गों के साथ में यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ देखना पूरे बजट में, यहाँ पे पूरे बजट में जो बात करी गई है खर्चों की, है ना। अब सवाल ये उठता है कि इनकम कहाँ से आएगी पूरे बजट में। अब इनकम जहाँ से आएगी वो वर्ग यहाँ पे कम कवर था, जो कि इंडस्ट्री इंडस्ट्री के बारे में बहुत कम बात करी गई है।
एक हेल्पलाइन नंबर इन्वेस्टरों के लिए शुरू किया गया, क्या मानते हैं किस तरह का रहा, क्योंकि शुरुआती है, आने वाले वक्त में बजट आएगा।
एग्रीकल्चर सेक्टर से हम लोग डील करते हैं। हमें उम्मीद है कि ये बजट काफ़ी अच्छा है।
और महिलाओं के लिए, ये युवाओं के लिए, किसानों के लिए समर्पित बजट है। इस बजट में उम्मीद ये की जाती है आने वाले पाँच साल में ये स्वर्णिम काल होगा राजस्थान का, जिसमें बहुत ज़्यादा विकास होना चाहिए। परंतु हमने जो मांग की थी सेज के पूर्ण विकास की, सेज के पास एक खटवाड़ा रोड है दो सौ फीट की, जो बीस साल से पेंडिंग है, चार सरकारें आके चली गई। हम उम्मीद करते हैं कि उसमें इस बजट के अंदर इसकी घोषणा तो नहीं है, आने वाले चार महीने बाद जो लेखानुदान के बाद जो बजट आएगा उसमें शायद कुछ अच्छी घोषणाएं होगी।
आपके लिहाज से क्या कुछ खास जो इम्पोर्टेंट जिस पर सीधा फोकस गया आपका?
देखिए, ऐसा है, सबसे अच्छा सबसे खूबसूरत एक मेरे को जो लगा वो जयपुर के आसपास हाईटेक I T city की जो बात की गई है। वास्तविक रूप से अगर देखें तो राजस्थान सरकार, मतलब मैं इतने सालों से जो देखता आ रहा हूँ, पिछले कई सरकारों के मैंने बजट सुने, लेकिन I T के लिए कुछ भी ऐसा अब तक कोई बड़ा अच्छा प्रावधान नहीं किया गया था। जैसे क्लस्टर, एक्चुअल में क्या होता है, एक क्लस्टर का सिस्टम है, सेंट्रल गवर्नमेंट की एक स्कीम है जिसमें क्लस्टर बनता है I T department से related, I T city से रिलेटेड।
I T city से बेनिफिट मिलेगा?
अब वो क्लस्टर अगर बनने की बात होती है तो बहुत सारा एक्चुअल में क्या है, देखिए राजस्थान के अंदर I T से रिलेटेड कुछ भी नहीं है, क्योंकि कहीं बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग हब कहीं नहीं है। I T कंपनियां राजस्थान के अंदर अगर आएँ तो किसी भी रूप में वो आ नहीं सकते, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग का कोई सिस्टम ही इन्होंने ना बना रखा है, ना तो कोई ज़मीन की व्यवस्था है, ना कोई क्लस्टर स्कीम है, कुछ भी नहीं है।
बजट बेहतर है, अलग अलग राय हैं और कई उम्मीदें हैं, और उम्मीदें होना भी वाजिब है क्योंकि सरकार इन लोगों की चुनी हुई है, प्रदेश की जनता की चुनी हुई सरकार है। ऐसे में उम्मीद ये की जा रही है कि जब पूर्ण बजट पेश किया जाएगा, जब इनकी मांगों पर ध्यान दिया जाएगा। कैमरा पर्सन यश के साथ Ziauddin Khan, first India news, Jaipur.